Welcome to the Tar Education friends. Target allrounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 5 जनवरी 2022। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो आपको औरों से आगे रखेगा। ये क्लास Hindi English दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और क्लास यदि परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें, जिससे आगे आने वाले सभी महत्वपूर्ण क्लास के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि tar education का आपके एक छोटी सी प्रयास से बेनिफिट हो, tar education का फैमिली बढ़े। इस क्लास का PDF आप tar education के इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और tar education के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो PDF के लिए और टेक्स्ट फॉर्म में पढ़ने के लिए और डेली क्विज भी आजकल में ही शुरू होने वाला है, अन्य मटेरियल सभी के लिए आप वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। इसको थोड़ा मिटा दूं मैं। चलिए आज का पहला प्रश्न है, Recently who has been appointed as the first women chairman and managing director of the Oil and Natural Gas Corporation ONGC? हाल ही में किसे तेल और प्राकृतिक गैस निगम ONGC की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? ये पहली है ONGC की महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक, तो काफी इंपॉर्टेंट है ये। तो इसका सही जवाब है अलका मित्तल। अलका मित्तल को ONGC की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बनाया गया है। और ये अलका मित्तल जो है निवर्तमान अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सुभाष कुमार का जगह लेंगी, जो 31 दिसंबर 2021 को सेवानिवृत्त हो गए हैं। ONGC की बात हुई है, इसके बारे में देखिए। फुल फॉर्म होता है Oil and Natural Gas Corporation Limited और इसका स्थापना 14 अगस्त 1956 में। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। चेयरमैन अलका मित्तल जो अभी बनी है वही है। चलिए तो ये रहे एक्स्ट्रा फैक्ट्स। अब देखते हैं ऑप्शंस। ऑप्शंस ध्यान से सुनिएगा, यहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, परीक्षा उपयोगी, वो भी करंट न्यूज से रिलेटेड। वायलेट बरुआ ये क्यों न्यूज में रही हैं? तो ये हाल हाल ही में असम पुलिस में पहली महिला आईजी अर्थात इंस्पेक्टर जनरल बनाई गई हैं असम वायलेट बरुआ। असम का राजधानी दिसपुर है। असम के मुख्यमंत्री कौन है?
विश्व हेमंत विश्व शर्मा, हेमंत विश्व शर्मा असम के मुख्यमंत्री हैं। असम के राज्यपाल कौन है? तो प्रोफेसर गणेशी जगदीश मुखी हैं, जगदीश मुखी। ये रहा दूसरा ऑप्शन से बातें। अब चलिए किदाम्बी श्रीकांत ये न्यूज में क्यों रहे हैं हाल ही में? तो badminton world federation, badminton world federation championship में रजत पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं Kidambi Srikanth. Badminton world federation में रजत पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? किदाम्बी श्रीकांत। आप ये भी याद रख सकते हैं कि किदाम्बी श्रीकांत किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से संबंधित है। ये एग्जाम्स में इस तरह से भी पूछ लिया जाता है। चलिए अगला ऑप्शन है श्रुति सितारा, ये न्यूज में क्यों रही है? तो हाल ही में miss trans, miss trans global 2021 जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है कौन? श्रुति सितारा। फिर से सुन लीजिए, मिस ट्रांस ग्लोबल 2021 जीतने वाली पहली भारतीय महिला श्रुति सितारा बन गई हैं। तो पहले प्रश्न से इतने सारे फैक्ट्स, ऑप्शंस, ऑप्शंस में भी ये जानकारियां हमने दिया। उम्मीद करता हूँ ये प्रयास आप लोग को पसंद आएंगे और परीक्षा उपयोगी भी लगेंगी, क्योंकि जो भी मैं ऑप्शंस में बताता हूँ वो चूंकि ये करंट अफेयर्स का क्लास है तो ज़्यादा मकसद रहता है करंट रिलेटेड आपको फैक्ट से अपडेट कराना, साथ में स्टैटिक्स जो है वो तो मिल ही रहा है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में कहाँ अखिल भारतीय औद्योगिक प्रदर्शनी नुमाइश 2022 का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है हैदराबाद में। तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। वहीं पे राज्यपाल, वहाँ के राज्यपाल तेलंगाना के कौन है? तमिलिसाई सौंदरराजन। इनके द्वारा अखिल भारतीय औद्योगिक प्रदर्शनी नुमाइश 2022 का उद्घाटन किया गया है। और यह प्रदर्शनी जो है 1 जनवरी इसी महीने के से लेकर 15 फरवरी अगले माह 2022 तक आयोजित किया जाएगा और इसमें विभिन्न प्रदर्शकों के लगभग 2000 स्टॉल आवंटित किए गए हैं। तो औद्योगिक प्रदर्शनी है, मेन ये याद रखिएगा, नुमाइश 2022, इसका आयोजन तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में किया गया है। तेलंगाना में हुआ है तो इसके बारे में भी देख लीजिए। तेलंगाना का राजधानी मैंने बताया हैदराबाद। तेलंगाना राज्य को आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया गया था कब? 2 जून 2014 को। मुख्यमंत्री तेलंगाना के के चंद्रशेखर राव हैं और राज्यपाल तमिलिसाई सौंदरराजन, ऊपर मैंने बताया भी। चलिए अब ऑप्शंस हैं, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ से आपको बहुत कुछ मिलेगा। चूंकि ये वेन्यू से संबंधित प्रश्न है तो ये सब ऑप्शंस भी आपको उसी आधार पर मैं दूंगा, ध्यान से सुनिए। हाल ही में चौथे फोर्थ हाल ही में चौथे पैरा बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये भुवनेश्वर में किया गया है। भुवनेश्वर उड़ीसा की राजधानी है और उड़ीसा राज्य का स्थापना कब हुआ है? 1 अप्रैल 1936 में। उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? तो नवीन पटनायक है। उड़ीसा के राज्यपाल कौन है? तो गणेशी लाल है। ये सब याद रख सकते हैं। चलिए वाराणसी की न्यूज में रहा है तो हाल ही में तीन दिवसीय Kashi Indian international film festival, तीन दिवसीय Kashi Indian international film festival 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो काशी से तो आप इसे कैच कर सकते हैं, उत्तर प्रदेश में ही होगा, लेकिन उत्तर प्रदेश में कहाँ? तो ये वाराणसी में Kashi India international film festival 2021 का आयोजन किया गया है। उत्तर प्रदेश में है वाराणसी, तो उत्तर प्रदेश का राजधानी कहाँ है? तो लखनऊ है, लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है और यो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल है। ये सब याद रख सकते हैं आप। चलिए ग्वालियर, ये थोड़ा हाईलाइटेड रह गया, ग्वालियर क्यों न्यूज में रहा है? तो हाल ही में विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये ग्वालियर में ही किया गया है। ग्वालियर कहाँ है? ग्वालियर मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में ही विश्व ग्वालियर में ही विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन हाल ही में किया गया है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है और मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल है। ये सब याद रखेंगे आप। दूसरे क्वेश्चन से इतने सारे जानकारी आपको मिले। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय नौसेना की उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में वाइस एडमिरल का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? उसका सही जवाब है एस एच शर्मा। उन्नीस सौ इकहत्तर में जो हिंदुस्तान पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, उस युद्ध में अहम भूमिका निभाने वाले भारतीय नौसेना के वाइस एडमिरल थे एस एच शर्मा। इनका निन्यानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। और उन्नीस सौ इकहत्तर में जो ये युद्ध हुआ था इंडिया पाकिस्तान में, उसमें पाकिस्तान पर अपने भारत का शानदार जीत हुआ था और उसी समय बांग्लादेश का निर्माण भी हुआ था। इंडियन नेवी से संबंधित है एस एच शर्मा, निधन हो गया इनका। इंडियन नेवी के बारे में देख लेते हैं। इंडियन नेवी भारतीय नौसेना का स्थापना 26 जनवरी 1950 में। अभी नौसेना प्रमुख कौन है? आर हरि कुमार, ये नए बने हैं, इससे पहले करमबीर सिंह थे। उप प्रमुख एस एन घोरमड़े हैं, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन आर हरि कुमार याद रखेंगे आप। नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को मनाया जाता है। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। जनरल बिपिन रावत, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है, सभी लोग बिल्कुल याद रखे होंगे अभी तक इनको। आठ दिसंबर 2021 को इसी पिछले वर्ष में इनका एक विमान था, उस विमान का क्या नाम था? Helicopter M I M I seventeen V five, ये दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इसी में इनका बहुत दर्दनाक मौत हो गई, देहांत हो गया इनका। और ये कौन थे? तो ये सी डी एफ प्रमुख थे, अर्थात सी डी एस मतलब चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। ये भारत में पहली बार ऐसा ये डिपार्टमेंट संगठन ये बनाया गया था मोदी सरकार के आने के बाद। सीडीएस प्रमुख, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। इसमें क्या होता है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ में, तो ये एक ऐसा विंग है, जैसे मान लीजिए कहीं किसी देश से युद्ध होता है, लड़ाई छिड़ता है और वहाँ पे भारतीय थल सेना कमान संभाली हुई है, अचानक मान लीजिए इंडियन एयरफोर्स की ज़रूरत हो गई, तो उसको बुलाने के लिए काफ़ी प्रक्रियाएं अपनानी पड़ती है। जैसे डिफेंस मंत्रालय मिनिस्ट्री के साथ रक्षा मंत्रालय, प्रधानमंत्री कार्यालय, राष्ट्रपति, यहाँ वहाँ सब अप्रूवल लेने पड़ते थे, उसके बाद इसको पहुँचाया जाता था। तब तक स्थिति काफ़ी बिगड़ सकती है, तो उसी स्थिति को ना बिगड़े इसको एक ऐसा विंग बनाया गया CDS chief of defence staff का, जहां से एक कॉल में इंडियन एयरफोर्स हो, नौसेना प्रमुख, नौसेना, भारतीय नौसेना हो, एक कॉल में वहां पे पोजीशन पर पहुंचाया जाएगा। तो ये बनाया गया था। उसी के पहले सीडीएस प्रमुख बनाए गए थे जनरल बिपिन रावत, और इनका देहांत 8 दिसंबर 2021 को इस हेलीकॉप्टर में दुर्घटनाग्रस्त होने के कारण मृत्यु हो गया। सीडीएस पोस्ट अभी भी दोस्तों खाली है। सीडीएस ये जो है चीफ डिफेंस स्टाफ, इस कमेटी इसमें जोड़ दीजिए, तो उस कमेटी के अध्यक्ष बनाए गए हैं नर, मनोज मुकुंद नरवणे, जो अभी अभी हम लोग के सेना प्रमुख हैं। तो ये सभी चीज़ आप याद रख सकते हैं। चलिए जी टी नानावती, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। ये कौन है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश हैं और 2002 गोधरा दंगा जो हुआ था उसमें और उन्नीस सौ चौरासी में जो सिख विरोधी दंगा हुआ था, इन सभी के जांच में ये अध्यक्षता किए थे जी टी नानावती। इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। चलिए महेंद्र प्रसाद, ये क्यों न्यूज में रहे हैं? ये बिहार राज्य से बिहार राज्य से सात बार के राज्यसभा सांसद और अरिस्टो फार्मास्यूटिकल के संस्थापक थे। इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। ये मुझे लगता है चार पाँच रोज पहले की सब बात है। तो ये ऑप्शन से भी आपको यहाँ कुछ मिले। चलिए उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आए होंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन एनएमसीजी हेतु महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? सही जवाब है जी अशोक कुमार। एनएमसीजी का फुल फॉर्म उसी हिंदी से इसी यही है, national mission for clean Ganga NMCG. ये क्या है? तो एनएमसीजी गंगा नदी के कायाकल्प, संरक्षण और प्रबंधन के लिए एक राष्ट्रीय परिषद कार्यान्वयन विंग है, ये याद रख सकते हैं। तो इसके महानिदेशक बनाए गए हैं कौन? जी अशोक कुमार। आइए ऑप्शंस देखिए। संजय अरोरा, ये सब ऑप्शन हाल फिलहाल के न्यूज से हैं, ध्यान से सुनिएगा, रिवीजन हो जाएगा। संजय अरोरा ये न्यूज में क्यों रहे हैं? तो हाल ही में SSB सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किनको दिया गया है? तो ये संजय अरोरा को ही दिया गया है, क्योंकि संजय अरोरा पहले से ही ITBP Indo Tibet Tibetan border police के महानिदेशक ऑलरेडी संजय अरोरा है। संजय अरोरा आईटीबीपी के महानिदेशक पहले से हैं और एसएसबी का अतिरिक्त प्रभार इन्हीं को दे दिया गया है, इसलिए ये न्यूज में रहे हैं, याद रखिएगा। विक्रम मिस्री क्यों न्यूज में रहे हैं? तो उपराष्ट्रीय डिप्यू उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डिप्यूटी एनएसए, इसको डिप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कहेंगे। तो इसके प्रमुख यही बनाए गए हैं डिप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अर्थात उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किन्हें बनाया गया है? विक्रम मिस्री को बनाया गया है और ये इससे पहले चाइना में भारतीय राजदूत के रूप में पदस्थापित थे। अच्छा, ये तो हो गए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अर्थात एनएसए, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, तो ये है अजीत डोभाल। ये सब आप याद रखेंगे, इतने सारे फैक्ट्स। चलिए, वीवीएस लक्ष्मण क्यों न्यूज में रहे हैं? तो हाल ही में वीवीएस लक्ष्मण जो कि पूर्व भारतीय क्रिकेटर हैं, इनको एनसीए नेशनल क्रिकेट एकेडमी के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है वीवीएस लक्ष्मण को, तो इनको याद रख सकते हैं। और VVS Laxman national cricket academy का जो प्रमुख बने हैं ये राहुल द्रविड़ का जगह लिए हैं। राहुल द्रविड़, राहुल द्रविड़ अब क्या बन गए हैं? तो भारतीय भारतीय क्रिकेट टीम के सीनियर टीम जो है उसके मुख्य कोच बनाए गए हैं। ये सब आप बातों बातों में इतने सारे चीज़ याद रखेंगे और रटना नहीं है, बस क्लास अटेंड करते रहना है दोस्तों। सब कुछ आपको जुबान पर ऐसे पढ़ने लगेंगे, लगेगा कि ये तो कब का मैं कब से जानता हूँ, और इतना इजी हो जाएगा हर चीज़ आपको एग्जाम रिलेटेड करंट अफेयर से संबंधित वो सभी पॉइंट्स हाल फिलहाल के जो आपको एग्जाम में लगेगा काफ़ी इजी क्वेश्चंस आ गए हैं। एक्चुअली में ऐसा ही होता है, कोई प्रश्न अगर एग्जाम्स में आते हैं कुछ ऐसे ऐसे लगता है कि काफ़ी इजी पेपर चला गया है। इजी और हार्ड तो होता ही अपने जगह पर, मेन है कि आपको अगर याद है प्रश्न सभी हल कर पाते हैं तो आपको वो इजी आसान लगने लगता है। तो आप क्लास अटेंड करें, बिल्कुल आपको सब कुछ धीरे धीरे याद हो जाएगा, रटना कुछ नहीं है। क्वेश्चन यहाँ पे अभी 20 क्वेश्चन है दोस्तों, अभी इस क्लास में आज 20 क्वेश्चन करंट अफेयर के हुए हैं। तो यहाँ पे मैं चार ही क्वेश्चन में एमसीक्यूज फॉर्म किया था दोस्तों। इसका कारण ये है कि आप लोग, मैं इतना एफर्ट्स लगा के क्लास को इतना कुछ, देखिए चार ही क्वेश्चंस में मैं कितना कुछ आपको बताया, इतने एफर्ट्स लगाते हैं, क्वेश्चन रिलेटेड एमसीक्यू फॉर्म करता हूँ, इसमें हाल फिलहाल के न्यूज़ देता हूँ, स्टैटिक्स रिलेटेड न्यूज़ सब देता हूँ, फिर भी आप लोग क्लास को शेयर नहीं कर रहे हैं। शेयर करिएगा तभी आप ये tar education का फैमिली बढ़ेगा, हम लोग पढ़ाने के लिए और बेहतर करने के लिए प्रोत्साहित होंगे। तो प्लीज़ आप लोग हेल्प कीजिए tar education का। tar education को का क्लास को जितना हो सके एक मिनट मुश्किल से आपका लगेगा, उससे कई गुना ज़्यादा आप एफबी और व्हाट्सएप और अन्य जगह खड़ा होकर चौक चौराहे पर दे देते होंगे, और एक मिनट दे के tar education का सहयोग करेंगे तो हम लोग का भी प्रोत्साहन मिलेगा, हम लोग का फैमिली बढ़ेगा, व्यूज बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। तो उम्मीद करता हूँ इतना समय आपका यहाँ पे एक मिनट मैंने लिया, आप लोग tar education का सहयोग करेंगे और हम लोग बेहतर करेंगे। प्रश्न सभी एमसीक्यूज में अगले बार से सब फॉर्म हम लोग करेंगे। जल्द ही अन्य मटेरियल हमने बताया tar education पर बहुत कुछ शुरू होने वाला है, तो आप बने रहें, अन्य लोगों को बताएं tar education के बारे में। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे जल शक्ति मंत्रालय का सचिव नियुक्त किया गया है? जल शक्ति मंत्रालय का सचिव बीनी महाजन को बनाया गया है। और केंद्रीय जल शक्ति मंत्री कौन है? श्री गजेंद्र सिंह शेखावत हैं, याद रखिएगा। चलिए सचिव से संबंधित बातें हुई हैं तो कुछ महत्वपूर्ण सचिवों के बारे में देख लेते हैं जो आपके एग्जाम्स में आते हैं और आगे आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। देखिए कुछ महत्वपूर्ण सचिव की सूची हमने यहाँ दी है। कैबिनेट सचिव कौन है? राजीव गौबा है, इनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ाया गया है। रक्षा सचिव कौन है? अजय कुमार है। विदेश सचिव कौन है? हर्षवर्धन श्रृंगला है। और वित्त सचिव अभी कौन है? टी वी सोमनाथ है। गृह सचिव कौन है? अजय कुमार भल्ला है। अजय कुमार के नाम से दो आदमी है यहाँ पे देखिए, रक्षा सचिव अजय कुमार है केवल और गृह सचिव अजय कुमार भल्ला के नाम से आएंगे, तो ये आप इसमें अंतर समझ के रखिएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश में उच्च मुद्रास्फीति दर और महंगाई दर बढ़ने के कारण देश के दिवालिया होने का अनुमान लगाया गया है? तो ये श्रीलंका में लगाया गया है, काफी बुरी स्थिति से गुजर रहा है। कोविड नाइन्टीन महाकार महामारी के दौरान उत्पन्न मुद्रास्फीति और अन्य महंगाई दरों और अन्य कारणों से देश के दिवालिया होने का अनुमान अर्थशास्त्रियों द्वारा लगाया गया है। श्रीलंका के बारे में बात हो रही है, इसके बारे में देख लीजिए। श्रीलंका का दो राजधानियां हैं, एक है कोलंबो जो एग्जीक्यूटिव कैपिटल है और एक है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टा कोट्टे, ये लेजिस्लेटिव विधायी राजधानी है, लेजिस्लेटिव कैपिटल है, ये कार्यपालिका है। और यहाँ पे मुद्रा श्रीलंकन रुपी चलता है। प्रधानमंत्री महिंद्रा राजपक्षे हैं और प्रेसिडेंट कौन है? गोटबाया राजपक्षे हैं। और ये दोनों खास भाई हैं, दोनों प्रधानमंत्री और प्रेसिडेंट जो हैं दोनों भाई हैं। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित किया गया है? ये रोहित कुमार को सम्मानित किया गया है। लेट्स इंस्पायर बिहार इसके द्वारा आयोजित बिहार एंटरप्रेन्योर कॉन्क्लेव 2021 में जो नई दिल्ली में किया गया था, मीडिया ट्रेंड्स के फाउंडर रोहित कुमार को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है इस कॉन्क्लेव का? तो ऐसे प्रतिबद्ध व्यक्तियों को जोड़ना है जिन्होंने स्वैच्छिक आधार पर किसी भी मुख्य विषय पर भविष्य में निर्माण में योगदान करने का विकल्प चुना है, प्रयास किया है। तो रोहित कुमार को बिहार विभूति सम्मान। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के विशेषज्ञों के द्वारा कोविड नाइन्टीन का नया वेरिएंट, लीजिए एक और आ गया, नया वेरिएंट आई एच यू का पहचान किया गया है। तो ये फ्रांस के विशेषज्ञों द्वारा कोविड नाइन्टीन का नया वेरिएंट का पहचान किया गया है। एक तो कोरोना कोविड था ही, उसके बाद ओमाइक्रोन आया और उसके बाद ये आ गया आई एच यू. चलिए कोविड नाइन्टीन का नया वेरिएंट, ये वही बात हो गई। और इसको ओमिक्रॉन, ओमी, ओमाइक्रोन और हिंदी में तो उसको ओमिक्रोन, इंग्लिश में ओमिक्रॉन ही बोलते हैं। इसके तुलना में कोविड नाइन्टीन कोरोना और ओमिक्रॉन के तुलना में अधिक शक्तिशाली बताया गया है। अब देखिए ये कब तक पूरी दुनिया को फिर छेड़ता है, भगवान न करे उसको वो भी और हावी हो पूरी दुनिया पर। चलिए फ्रांस के विशेषज्ञों की बात हो रही है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है, मुद्रा वहाँ पे यूरो और सी पी एफ फ्रैंक चलता है। प्रेसिडेंट कौन है? इमैनुअल मैक्रोन है फ्रांस के। नेक्स्ट है, हाल ही में कहाँ हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग अकादमी का आधारशिला रखा गया है? तो ये हैदराबाद में रखा गया है। आयुष मंत्री हैं कौन? सर्बानंद सोनोवाल। इन्हीं के द्वारा हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग अकादमी का आधारशिला रखा गया है। और इसमें क्या होगा? इसमें भारत, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, उज्बेकिस्तान, यहाँ पे सब में कोमा होगा, और अमेरिका के प्रशिक्षक होंगे जो चिकित्सा, योग प्रशिक्षण और परामर्श देंगे। आयुष मंत्री मैंने बताया सर्बानंद सोनोवाल हैं। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में कहाँ कल्पना चावला अंतरिक्ष विज्ञान अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो ये चंडीगढ़ में किया गया है। चंडीगढ़ में चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में ये कल्पना चावला अंतरिक्ष विज्ञान अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन केंद्रीय रक्षा मंत्री कौन है? श्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया है। कल्पना चावला के बारे में आप लोग सब जानते ही होंगे। ये भारत की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री थी जो अंतरिक्ष से लौटते समय पृथ्वी से महज कुछ ही दूरी पर इनका जो अंतरिक्ष यान था वो क्रैश कर गया और 1 फरवरी 2003 को इनका उसमें देहांत हो गया, मृत्यु हो गया। रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह हैं। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में कौन थ्री ट्रिलियन डॉलर बाजार पूंजीकरण, मार्केट कैप इसको इंग्लिश में बोलते हैं, वाली पहली कंपनी बन गई है? तो ये एप्पल। एप्पल के बारे में भला कौन ना जाने, इतना महंगा आइटम है इसका जो कि आम इंसान के लिए पॉसिबल नहीं है। चलिए हाल ही में एप्पल कंपनी के शेयर मूल्य में 40% की बढ़ोतरी के कारण यह थ्री ट्रिलियन डॉलर्स बाजार पूंजीकरण वाली पहली कंपनी बन गई है। एप्पल के बारे में जान लीजिए, इसका स्थापना 1 अप्रैल 1976 में। एप्पल केवल आईफोन मोबाइल ही नहीं बना था दोस्तों, इसके लैपटॉप, अन्य गैजेट्स, एक्सेसरीज बहुत कुछ आते हैं। स्थापना 1 अप्रैल 1976 में। इसके फाउंडर स्टीव जॉब्स, स्टीव वाजनैक और रोनाल्ड वैने हैं। इसका मुख्यालय कैलिफोर्निया यूएसए में है और चेयरमैन इसके आर्थर डी लेविंसन है और सीईओ टिम कुक है। ये सब याद रख सकते हैं, एप्पल के सीईओ के बारे में पूछा जा सकता है। बाकी चीज 12 नंबर, ये तो प्रश्न थोड़ा सा फिट करने में यहाँ पे अंतर हो गया है, चलिए कोई नहीं। यहाँ से देखिए 12 नंबर प्रश्न है, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य दिसंबर 2021 में सबसे ज्यादा जीएसटी कलेक्शन किया है? तो ये उड़ीसा राज्य के द्वारा किया गया है। वर्ष के अंतिम महीने दिसंबर 2021 में उड़ीसा राज्य के द्वारा सबसे ज्यादा 43% बढ़ोतरी के साथ चार हजार अस्सी दशमलव एक चार करोड़ जीएसटी कलेक्शन किया गया है। और एक महत्वपूर्ण चीज, छियालीसवें वस्तु एवं सेवा कर परिषद अर्थात जीएसटी काउंसिल की बैठक इसी पिछले वर्ष 31 दिसंबर 2021 को वित्त मंत्री कौन है, निर्मला सीतारमन के द्वारा के अध्यक्षता में किया गया है। ये याद रख सकते हैं। जीएसटी क्या है ये लोग अच्छे से, ये सब लोग अच्छे से जानते होंगे उम्मीद करता हूँ, फिर भी बहुत कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे। तो देखिए, वस्तु और सेवा कर हिंदी में कहते हैं, goods and services tax short में जीएसटी कहते हैं। ये क्या है? तो ये जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर या उपभोग कर, कंजम्पशन टैक्स जिसका उपयोग भारत में वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति पर किया जाता है और यह एक व्यापक बहुस्तरीय गंतव्य आधारित कर है, टैक्स है। व्यापक क्योंकि इसमें कुछ राज्य करों को छोड़कर लगभग सभी अप्रत्यक्ष कर शामिल किए गए हैं। जीएसटी में टैक्स जो है कुल पांच अलग अलग तरह के टैक्स लगाए जाते हैं, यहाँ पे मैंने दिया है। वो टैक्स स्लैब क्या क्या है, तो zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent और twenty eight percent maximum GST लगाया जा सकता है। और जीएसटी किस पर नहीं लगता है, तो पेट्रोलियम उत्पाद, मादक पेय, वाइन वगैरह, दारू और बिजली पर जीएसटी के तहत कर नहीं लगाया जाता है। ये इसको इसे अलग रखा गया है। इन सभी चीज़ों पर राज्य सरकार अपने स्तर से लगाते हैं। वैट टैक्स जो अभी हाल में वैट शब्द आप लोग सुने होंगे कि ये राज्य इतना वैट कम किया तो डीजल पेट्रोल में इतना कम हुआ, केंद्र सरकार इतना कम किया, ये सब, तो ये सब चीज़ें जीएसटी से अलग रखा गया है। ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, कभी-कभी आपको एग्जाम्स में ऐसे इससे प्रश्न बन सकते हैं। और, और इसमें दो पॉइंट और है महत्वपूर्ण है, ये भी देख लीजिए। जीएसटी जो है 1 जुलाई 2017 को भारत सरकार द्वारा भारतीय संविधान के 101वें संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया था, जो केंद्र और राज्य सरकार द्वारा लगाए गए मौजूदा कई करों को बदलकर एक में कर दिया गया। इसके तहत वस्तु और सेवा कर दिवस कब मनाया जाता है? 1 जुलाई को, अर्थात जीएसटी डे आपसे पूछा जाए तो 1 जुलाई को मनाया जाता है। ये सभी फैक्ट्स रहे, तो इसलिए मैं बोलता हूँ क्लास अंत तक अटेंड करें। देखिए आपको यहाँ पे उम्मीद करता हूँ ये महत्वपूर्ण चीज़ें आपको बहुत कुछ मिला यहाँ पे जानने को। हाल ही में किस दिन विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 4 जनवरी को, फोर्थ ऑफ जनवरी 2021 को ये विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया है। ये 4 जनवरी को ब्रेल दिवस ब्रेल प्रणाली के आविष्कारक कौन है? लुई ब्रेल की जयंती के उपलक्ष्य में दृष्टिबाधित लोगों के कल्याण के लिए ब्रेल लिपि के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने और इसके योगदान के बारे में सराहना के लिए विश्व ब्रेल दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। पहली बार संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा वर्ष 2019 में विश्व ब्रेल दिवस मनाने का फैसला किया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ऑफलाइन भुगतान लेन देन की ऊपरी सीमा, अपर लिमिट जिसे कहेंगे, कितना तय कर दिया गया है? तो 200 रुपये। अब आप ऑफलाइन से, ऑफलाइन मोड से 200 रुपये तक का भुगतान कहीं भी कर सकते हैं आरबीआई के अनुसार। और ये भुगतान किसी भी चैनल जैसे कार्ड हुआ, वॉलेट हुआ, मोबाइल उपकरण हुआ और इन सभी के माध्यम से किया जा सकता है। ऑफलाइन भुगतान एक ऐसा लेन देन होगा जो नाम से ही स्पष्ट है, इसमें इंटरनेट या टेलीकॉम कनेक्टिविटी की आवश्यकता नहीं होगी, अर्थात ऑफलाइन कार्ड से या एसएमएस के थ्रू एसएमएस सेंड करके या hash double star double nine hash इन सभी के माध्यम से आप ये सब ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। आरबीआई ने ये आदेश जारी किया है, उसके बारे में देख सकते हैं। RBI reserve bank of India headquarter मुख्यालय इसका मुंबई में है। स्थापना 1 अप्रैल 1935 में, नेशनलाइजेशन राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। इसके गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं और ये 25वें क्रम के गवर्नर हैं आरबीआई के, ये याद रखिएगा, इस तरह से पूछा जाता है।
और आरबीआई में चार उप गवर्नर, डिप्यूटी गवर्नर होते हैं। पहले हैं महेश कुमार जैन, माइकल देवव्रत पात्रा, एम राजेश्वर राव और टी रवि शंकर। ये सब फैक्ट्स आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश का समाचार पोर्टल सिटीजन न्यूज अपना संचालन बंद करने का फैसला किया है? तो ये हांगकांग का है सिटीजन न्यूज, ये फैसला किया इसको बंद करने का। एक्चुअली में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण उत्पन्न संकट और अन्य संकटों और देश चाइना के विरुद्ध जो है, चाइना के विरुद्ध गलत सामग्री प्रकाशित करने के विरोध में ये कंपनी जो है अपना संचालन बंद करने का फैसला लिया है। ये सब याद रखेंगे। हांगकांग का है सिटीजन न्यूज, ये अपना सर्विस अब चार फरवरी से बंद कर दिया है। हाल ही में जारी P S A world ranking में किस भारतीय खिलाड़ी ने शीर्ष दस में स्थान बनाने में सफलता पाया है? तो ये है पाई है जोसना, जोसना चिनप्पा। जोसना चिनप्पा जो है स्क्वैश खेल से संबंधित हैं, ये बिल्कुल ये बात याद रखिएगा। और इन्होंने P S A world ranking में जो जारी किया गया उसमें टॉप टेन में आने में और आने में टॉप टेन में वही दसवें स्थान पर ही आई हैं, ये सफल रहे हैं। पुरुष वर्ग में इसी रैंकिंग की बात करें तो क्या नाम है उनका, उनका नाम तो यहाँ पे देना मैं भूल गया, सौरभ घोषाल हैं। वैसे अभी भी मुझे याद है, सौरभ घोषाल। सौरभ घोषाल ये इसी रैंकिंग में पीएसए रैंकिंग में सोलहवें स्थान पर रहे हैं। पहले से और नीचे थे, ऊपर थे, लेकिन ये खिसक के नीचे और चल गए हैं। चलिए पीएसए वही होता है प्रोफेशनल स्क्वैश एसोसिएशन। तो जसना चिनप्पा स्क्वैश खेल से संबंधित है, सौरभ घोषाल स्क्वैश खेल से संबंधित है, प्लस ये दसवें स्थान पर टॉप टेन में आ गई हैं, ये बात भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश को यूरोपीय संघ परिषद अर्थात काउंसिल ऑफ यूरोपियन यूनियन की अध्यक्षता दी गई है? तो ये फ्रांस को दिया गया है। यूरोपीय संघ सत्ताईस सदस्य राज्यों देशों का एक राजनीतिक और आर्थिक संघ है जो मुख्य रूप से यूरोप में स्थित है। तो ये यूरोपियन यूनियन परिषद का काउंसिल का अध्यक्षता फ्रांस को मिला है। चलिए, फ्रांस का राजधानी पेरिस है, हालांकि ये चीज़ हम लोग ऊपर देख चुके हैं। मुद्रा यूरो, सीपीएफ फ्रैंक दो ठो चलता है वहाँ पे। प्रेसिडेंट वहाँ पे इमैनुअल मैक्रोन है। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री के द्वारा एड टेक समाधान प्रदान करने के लिए कौन सी प्लेटफॉर्म का शुरुआत किया गया है? तो ये क्या है नीट थ्री पॉइंट जीरो। नीट का मतलब यहाँ पे दूसरा कुछ है, वो वाला नीट नहीं है जो एन डबल ई टी होता है, मेडिकल से संबंधित एग्जाम जो होता है वो नहीं है, ये एन ई ए टी है, national educational alliance for technology इसका फुल फॉर्म होता है। और ये नीट थ्री पॉइंट जीरो के अलावा शिक्षा मंत्री जो हैं उनके द्वारा क्षेत्रीय भाषाओं में ए आई सी टी ई, ये देखिए यहाँ से ये समझ में आएगा, ए आई सी टी ई द्वारा निर्धारित तकनीकी पुस्तकों का भी विमोचन बहुत सारा किया गया है। इन दोनों का फुल फॉर्म देखिए, A I C T E all India council for technical education, ये इसका पूर्ण रूप होता है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान है। अगला देखिए, हाल ही में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के द्वारा छब्बीसवें वार्षिक ढाका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का उद्घाटन किया गया है। वर्तमान में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री कौन है? तो ये शेख हसीना है।
ये आप याद रखिएगा, ढाका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला बांग्लादेश की राजधानी ढाका में ही किया गया है और ये छब्बीसवां संस्करण है इसका, याद रखिएगा। और बाकी इसमें 27 पेवेलियन समेत 227 स्टॉल के साथ 11 देश इसमें भाग ले रहे हैं। बांग्लादेश के राजधानी ढाका है, यहाँ पे प्रधानमंत्री वो वही है शेख हसीना, प्रेसिडेंट अब्दुल हामिद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में विजय गलानी का निधन हो गया है, ये इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो ये फिल्म निर्माता हैं, भारतीय अपने बॉलीवुड में जाने माने फिल्म निर्माता विजय गलानी का स्वास्थ्य संबंधी कारणों से इनको ब्लड कैंसर हो गया था दोस्तों, और ये इलाज के लिए अभी लंदन में थे, वहीं पे इनका निधन हो गया है। विजय गलानी को कई फिल्मों के निर्माता के रूप में आप जान सकते हैं, जैसे सलमान खान का एक मूवी था सूर्यवंशी, और अन्य फिल्मों में अचानक, अजनबी, बच के रहना, रे बाबा, वीर, ये भी सलमान खान का ही है। ऐसे फिल्मों के निर्माता थे ये, इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये रहे 20 प्रश्न, उम्मीद करता हूँ इससे अब आपको नए नए अपडेट्स आपको बहुत कुछ मिले। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे आज का देखते हैं। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण कार्यक्रम के तहत खुले में शौच मुक्त अर्थात ओडीएफ, ओडीएफ प्लस इसको बोलते हैं, गांव की सूची में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, और इसका जवाब भी, जवाब तो काफ़ी इजी है, कल ही मैंने कराया था इसको। इसका जवाब आपको मुझे उम्मीद है याद होगा, कमेंट में इसका जवाब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। पुनः आपका मैं कुछ सेकंड्स लूँगा tar education का, आप लोग सहयोग करें प्लीज़, और क्लासेज जो भी है उसको शेयर कीजिए। एक मिनट आपका tar education के लिए बहुत बड़ा एक योगदान होगा, सहयोग कीजिए, क्लास को शेयर कीजिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब कराइए, अन्य लोगों को बताइए, और ताकि हम लोग का फैमिली बढ़े, व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स बढ़े, ताकि तभी हम लोग पढ़ाने के लिए और प्रोत्साहित होंगे और इससे भी बेहतर करने का प्रयास करेंगे। tar education पर जल्द ही topic wise, exam based paper और क्विज, अन्य बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण एंड्रॉयड ऐप पर भी काम चल रहा है। वेबसाइट पर फिलहाल आप पहुंचे, बहुत कुछ वहां पे मिलेगा tar education का। ये सब यूट्यूब पर और वेबसाइट पर सब पर शुरू होने वाला है, इसलिए आप बने रहें और अन्य लोगों को तब तक जोड़ें। जल्द ही ये आजकल में सब शुरू होंगे। चलिए उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सहयोग करें। आपका कुछ कमेंट है, कुछ सुझाव है, क्लास से संबंधित कुछ बदलाव चाहते हैं तो कमेंट में उसे अवश्य करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे कि आपको सबसे पहले क्लास का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपको कुछ नहीं करना, बस लाइक शेयर करते रहना है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए मिलते हैं अगले इंपॉर्टेंट किसी क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.